मित्रों को जय जय सिया राम। प्रभु श्री राम की कृपा हमारे सभी मित्रों पर बनी रहे, यही हमारी मंगल कामना है। तो मित्रों, सूर्य भगवान का जन्म कैसे हुआ? मार्कंडेय पुराण में वर्णन है कि पहले संपूर्ण विश्व में अंधेरा था। उस अंधकार में ब्रह्मा जी कमल योनि से प्रकट हुए और उनके मुख से सबसे पहले ओम शब्द का उच्चारण हुआ। यह ओम सूर्य के तेज का ही सूक्ष्म रूप था। इसके पश्चात ब्रह्मा जी के मुख से चारों वेद प्रकट हुए। यह चारों वेद ओम के तेज में समा गए। आकाश में दिखाई देने वाला सूरज इसी ओम का स्थूल रूप है। लेकिन सूरज का यह तेज इतना अधिक था कि सृष्टि के भस्म होने का डर था, इसलिए ब्रह्मा जी की प्रार्थना पर सूर्यदेव ने अपने तेज को कम कर दिया। सूर्य के प्रकट होने पर संपूर्ण विश्व का अंधकार मिटा और सृष्टि में जीवन का संचार हुआ। ज्योतिष में सूर्य को नौ ग्रहों का राजा और आत्मा का कारक माना गया है। व्यवस्था के संचालन में इसे राजा यानी राष्ट्र प्रमुख और उच्च अधिकारी तथा संबंधों के निर्वहन में इन्हें पिता माना गया है। सूर्य के आदित्य नाम होने के पीछे एक कथा है कि सृष्टि उत्पत्ति के समय कश्यप ऋषि की पत्नी अदिति ने कठोर तप करके सूर्य भगवान को प्रसन्न किया और वरदान मांगा कि वे उनके पुत्र रूप में जन्म ले। सूर्य ने उन्हें यह वरदान दे दिया और अपनी सात किरणों में से एक सुषुम्ना किरण द्वारा उनके गर्भ में प्रवेश किया। अदिति के गर्भ में जब सूर्य का जन्म हुआ, उस दिन माघ मास की शुक्ल पक्ष की सप्तमी थी। अदिति के गर्भ से जन्म लेने के कारण सूर्य का नाम आदित्य हुआ। सूर्य के रथ में सात घोड़े होने के कारण इसे रथ सप्तमी कहा जाता है। इसके अलावा इस तिथि को आरोग्य सप्तमी, माघ सप्तमी, अचला सप्तमी, विधान सप्तमी आदि नाम से भी जाना जाता है। सूर्य के रथ में गायत्री, भ्रातृ, उनिस्क, जगती, त्रिस्तप, अनुस्तप और पंक्ति नाम के सात घोड़े हैं। सातों घोड़े सप्ताह के सात दिनों सात किरणों के प्रतीक हैं। सूर्य के रथ का पहिया संवत्सर वर्ष और उसमें लगी बारह तिलिया बारह महीनों को दर्शाती है। रथ सप्तमी से जुड़ी एक अन्य कथा भी है। कहते हैं कि जब सूर्यदेव को खड़े खड़े काफी लंबा समय बीत गया तो उनके पांव दुखने लगे। तब उन्होंने भगवान विष्णु के सामने अपनी समस्या रखी। विष्णु जी ने सूर्यदेव की समस्या के समाधान के रूप में उन्हें हीरे जड़ित सारथी अरुणदेव सहित एक स्वर्ण रथ दिया। जिस दिन यह रथ सूर्यदेव को मिला उस दिन माघ माह के शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि इस दिन रथ पर विराजमान होने के कारण इसे रथ सप्तमी कहा गया।
इस दिन गंगा स्नान करके सूर्य की पूजा करने और सूर्य से संबंधित वस्तुओं का दान करने से सूर्य संबंधी दोष दूर होते हैं। यही यही नहीं, इस दिन सूर्य के साथ साथ उनके रथ में जुते सातों घोड़ों की भी पूजा की जाती है। रथ सप्तमी के व्रत और सूर्य उपासना से ही कृष्ण के पुत्र शाम का कुष्ठ रोग ठीक हुआ था, जो उन्होंने स्वयं कृष्ण के श्राप के कारण हुआ था।